तो गाइस हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे JavaScript Tutorial और हम लोगों ने अपने JavaScript Tutorial में काफ़ी वीडियोस कवर कर लिए और इवन काफ़ी इंपॉर्टेंट जिसको हम लोग कोर कॉन्सेप्ट बोलते हैं वो हम लोगों ने क्या किया अपने वीडियोस में कवर कर लिया। अगर आप सारी वीडियोस देखते हो तो काफ़ी चीज़ समझ जाओगे, बट अब यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग करने का वक्त आ गया। अब हम यहाँ पे कुछ अच्छा करेंगे और काफ़ी अच्छी चीज़ें सीखेंगे, क्योंकि अभी थोड़ा सा काफ़ी चीज़ें बची हुई हैं। जो नए कॉन्सेप्ट है JavaScript के, JavaScript के वो बचे हुए हैं, बट मैं क्या करूँगा लेटर इस सीरीज़ में बाद में कवर करता रहूँगा धीरे धीरे वीडियोस, बट क्योंकि ये सीरीज़ बोर ना हो, अब हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा काम करेंगे दो चार वीडियो में डॉम मैनिपुलेशन का। डॉम मैनिपुलेशन, क्योंकि JavaScript का एक बहुत कमाल फीचर है कि ये डायनेमिक डॉम को मैनिपुलेट कर सकता है। अब डॉम बहुत लोग नहीं समझ रहे होगे, तो हम लोग इन वीडियोस में अभी समझेंगे डॉम क्या होता है। अभी डॉम को ऐसा लो कि भाई ये एक पेज है, पेज है और उस वेब, वेब पेज को हम लोग डायनेमिकली बिना रिफ्रेश किए हुए कैसे मैनिपुलेट करेंगे। मैनिपुलेट का मतलब कैसे उसमें कंटेंट को चेंज करेंगे, अगर हम चाहें तो कैसे कंटेंट को डायनेमिकली ऐड करेंगे, हम चाहें तो किसी का बैकग्राउंड कलर कैसे चेंज करेंगे, किसी इमेज को डायनेमिकली कैसे लगाएंगे और उस हिसाब से कैसे काम करेंगे। तो वो सारी चीज़ें अब हम थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सीखने का कोशिश करते हैं और काफ़ी चीज़ें हम लोग सीख-, सीखेंगे अभी इस वीडियो में या आने वाली वीडियोज़ में। तो इस वीडियो से हम लोग थोड़ा सा स्टार्ट कर रहे हैं डॉम मैनिपुलेशन के बारे में, और यहाँ पे डॉम के बारे में सब चीज़ सिखाऊंगा। डॉम क्या होता है, नोड्स क्या होते हैं, डॉक्यूमेंट जो डॉम है उसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं या जो हमारे पेज के अंदर एलिमेंट्स हैं उनको हम लोग कैसे डायनेमिकली सेलेक्ट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद कैसे हम लोग उन पे चेंजेस कर सकते हैं, या चेंजेस करने के बाद मतलब मैनिपुलेट इन द सेंस कि आप कैसे मॉडिफाई कर पाओगे, डिलीट करना चाहो तो आप डिलीट भी साफ भी कर सकते हो। अब कुछ वीडियो आने वाली यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप ज़रूर से वीडियो को पूरा पूरा वॉच करिए। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि अरे सर अभी तो बहुत सारी चीज़ें बचा है, जैसे ई एस सिक्स के जो कॉन्सेप्ट्स हैं या नए जो कॉन्सेप्ट्स आए हैं वो सब बचे हुए हैं। तो हाँ बिल्कुल बचे हुए हैं, जैसे ऑब्जेक्ट डी स्ट्रक्चरिंग हो गया, ऐसे करके ऑब्जेक्ट दो ऑब्जेक्ट को कैसे ज्वाइन करना है, ये सब जो नई चीज़ें हैं वो अभी बची हुई हैं, तो मैं लेटर वीडियो में कवर कर दूंगा। बट कुछ धमाल तो करते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग करते हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स बनाते हैं अपने डॉम से रिलेटेड। और डॉम मैनिपुलेशन जब आप कोई वेबसाइट बनाते हो, अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे सर इसकी ज़रूरत क्या है, तो इसकी ज़रूरत ये है क्योंकि JavaScript ऑब्वियस ही बात है स्टार्टिंग से और अभी भी ज-, आपके वेबसाइट में यूज़ होगी होगी फ्रंट एंड डेवलपमेंट के लिए। अब दूसरी बात है कि JavaScript का स्कोप बढ़ गया है, that means अब ये बैक एंड में भी यूज़ होने लगी, बट कहीं, कहीं ना कहीं आप भाई फ्रंट एंड में तो ये यूज़ होगी होगी, वो तो कंपलसरी है, ऐसा नहीं वो ऑप्शनल है। बैक एंड में तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे जावा यूज़ करो चाहे नोड जेएस यूज़ करो, तो बैक एंड के लिए तो भाई वो चीज़ ऑप्शनल हो गई, बट फ्रंट एंड के लिए वो कंपलसरी आपको JavaScript यूज़ करना ही करना है। और अगर आपको डायनेमिक वेबसाइट बनानी है तो या फिर उसकी परफॉर्मेंस यूज़र इंटरफेस अच्छा करना है तो आपको डॉम मैनिपुलेशन आना चाहिए। और बड़े-बड़े जो फ्रेमवर्क्स हैं वो डॉम मैनिपुलेट बहुत आसानी से कर सकते हैं।
और जब आपको बेसिक चीज़ें JavaScript से ही डॉम मैनिपुलेशन करना आएगा तभी आप डॉम मैनिपुलेशन आप फ्रेमवर्क से कर पाओगे, जैसे jquery से कर पाओगे, तभी वो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा। तो वीडियोस ओवरऑल बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब चलते हैं, आपको बोर ना करे हुए सीखते हैं डॉम सबसे पहले होता क्या है। तो इस वीडियो में हम लोग डॉम सीखते हैं होता क्या है, और डॉम उसके बाद सीखेंगे कैसे हम सेलेक्टर्स को यूज़ करते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेलेक्टर है, और लेटर ऑन ऐसे ही करके हम लोग सीखते जाएंगे और एक दिन हम परफेक्ट बन जाएंगे। चलिए और स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलते हैं और सीखते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमारे पास है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। तो डॉम बहुत ही इंटरेस्टिंग और बढ़िया टॉपिक है। आप बहुत बार सोच, बहुत बार जब आप वेब डेवलपमेंट करते होगे तो आप बहुत बार नाम सुने होंगे डॉम, या अगर आप नहीं किए तो अगर आपका कोई भी जान पहचान का या कोई भी डेवलपर है वो डॉम नाम हमेशा सुनता रहता है। डॉम बेसिकली आज से आपको ये चीज़ पता चल जाएगी डॉम बेसिकली है। तो डॉम बेसिकली, डॉम को full form D for DOM, D for document, document, O for object and M for model. तो अगर हम इसको बोले तो that means ये डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल है। अब ये क्या है, ये चीज़ हमें समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूर, जरूर, ज़रूरत है। ये एक platform and language independent model to represent HTML और XML document. तो डॉम की हेल्प से बेसिकली हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने HTML को, HTML या XML को भी हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप ऐसा सोचो कि भाई हम लोग डॉम की हेल्प से ही हम लोग रिप्रेजेंट कर पाएंगे अपने HTML या फिर XML document को। तो जो हम लोग पेज बनाते हैं वो एक डॉक्यूमेंट होता है, एक डॉक्यूमेंट पेज है, जैसा हम बोल सकते हैं वो डॉक्यूमेंट है, और उसको हम लोग इस डॉम की हेल्प से रिप्रेजेंट कर पाएंगे, ठीक है, रिप्रेजेंट कर पाएंगे, रिप्रेजेंट। अब आगे बढ़ते हैं तो अब कुछ पॉइंट्स जो मैं बताऊंगा उसको वो क्लियर हो जाएंगे तो आपको, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो अब देखो डॉम करता क्या है। अभी तो हम लोगों ने ये सीख लिया कि डॉम, पहले पॉइंट में ये सीख लिया कि डॉम बेसिकली, डॉम की हेल्प से हम लोग HTML को रिप्रेजेंट कर सकते हैं और XML को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बट बेसिक अगर देखें तो डॉम क्या करता है, बस आपको देखने की ज़रूरत है। ये वाला पॉइंट कवर हो गया, ठीक है। अब it defines a logical structure, that means ये एक स्ट्रक्चर हमें देगा। क्या देगा? ये हमें एक स्ट्रक्चर देगा। तो it defines a logical structure, एक स्ट्रक्चर, अब वो कैसा भी स्ट्रक्चर हो सकता है, जैसे घर वर का स्ट्रक्चर या किसी का भी स्ट्रक्चर। तो आगे देखते हैं, ये एक स्ट्रक्चर देगा of documents and the way in which they can be accessed and manipulated by the application program. तो बेसिकली जो डॉम है, ये वाला डॉम, वो हमें एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर देगा। एग्जाम्पल ले लेते हैं ट्री लाइक स्ट्रक्चर। ट्री मतलब एक पेरेंट होगा, फिर उसका चाइल्ड होगा, उसका, उसका चाइल्ड होगा, उसका चाइल्ड होगा। तो ये बेसिकली एक हमें ट्री लाइक स्ट्रक्चर हमारे डॉक्यूमेंट का प्रोवाइड कर देगा, जिससे कि हम लोग उस, उस एलिमेंट को, अपने एलिमेंट्स को एक्सेस और मैनिपुलेट बहुत आसानी से कर पाएँ इनसाइड आवर प्रोग्राम, अपने प्रोग्राम के अंदर। अब ध्यान से देखो, in the DOM all parts of document such as elements, attribute, text are organized in hierarchical tree like structure. तो जो हमारा पेज होगा बेसिकली वो उसमें हमारे जितने भी एलिमेंट होंगे वो एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर में आप ऑर्गेनाइज होंगे या स्ट्रक्चर्ड होंगे, ठीक है। ट्री लाइक स्ट्रक्चर, जैसे आप लोगों ने ग्राफ या ट्रीज बनाया होगा तो आप पढ़ते होंगे पेरेंट नोड, चाइल्ड नोड। तो यहाँ पे भी जो हमारा पेज होगा एचटीएमएल का, उसको हम लोग एज अ जो डॉम होगा वो रिप्रेजेंट कर देगा एज आ नोड्स या as a tree like structure, जिसमें एक पेरेंट होगा, एक चाइल्ड होगा, एक सिबलिंग होगा। बस आप थोड़ा सा देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, सारी चीज़ समझाता हूँ। तो आप ऐसा समझो कि डॉम बेसिकली हमारे एचटीएमएल को रिप्रेजेंट करेगा in the form of tree like structure, जिसकी हेल्प से हम लोग क्या कर पाएंगे, मैनिपुलेशन और एक्सेस बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो ये एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर होगा हमारे पेज में। तो in DOM terminology these individual parts of the document are called nodes. तो बेसिकली हम एक एक पार्ट को बोलेंगे नोड। जैसे हमारे पास पेज होगा तो उसमें जो एचटीएमएल होगा उसके अंदर हेड होगा, फिर बॉडी होगा। तो उस एक एलिमेंट को, हेड को उठा लें तो हेड हमारा एक नोड है, बॉडी उठा लें तो बॉडी एक हमारा नोड है, फिर बॉडी के अंदर आप एच वन यूज़ करोगे तो वो एच वन हमारा एक नोड है। तो इंडिविजुअल जो पार्ट्स हैं ऑफ द डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट मतलब पूरे पेज का, वो हमारे एक एक नोड होंगे। दस अगर बोले तो भैया हमारा जो पूरा पेज है वो कई सारे नोड से मिलकर बना हुआ। अब इसको और अच्छे समझने के लिए तो बेसिकली मैंने यहाँ पे देखो एक ट्री बना के रखा है। क्या बना के रखा है, एक ट्री सिंपल सा बना के रखा है। तो आप ऐसा समझो कि एक बेसिकली हमारा पेज है, यहाँ पे पेज है, ये एचटीएमएल पेज बनाया गया है और उस पेज को ही एक ट्री के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया गया। दैट मीन्स ये डॉम ट्री, ऐसा बोल सकते हैं कि this is your DOM tree. तो सबसे पहला जो हमारे पास रूट एलिमेंट होगा, ट्री है तो अब ऐसी बात पेरेंट रूट होगा, रूट नोड होगा, चाइल्ड नोड होगा, पेरेंट नोड होगा, सिबलिंग नोड होगा। तो आई थिंक ये सब चीज़ आपको पता होगी, अगर नहीं पता तो एक बार मैं अभी समझा दूंगा तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो जो सबसे पहला रूट नोड है, this is our root node. तो ये हमारा रूट नोड है और रूट नोड डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, किसी भी पूरे पेज का जो रूट नोड है वो हमारा डॉक्यूमेंट होता है। तो डॉक्यूमेंट की हेल्प से हम पूरे अपने पूरे सारे एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये इसी के लिए हम बोलते हैं डॉक्यूमेंट। ये हमारा डॉक्यूमेंट है, इसका मतलब हमारा ये रूट नोड है, पेज का पूरा पार्ट ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। अब रूट के अंदर दो चीज़ आती है, एचटीएमएल एंड फिर एचटीएमएल के चाइल्ड जो होंगे वो हेड होगा एंड बॉडी होगा। तो जब आपको पेज बनाना है तो भी आप इससे समझ सकते हो कि भैया एचटीएमएल टैग के अंदर दो चीज़ है, हेड और बॉडी। फिर हेड के अंदर हमारे टाइटल आ जाएंगे और टाइटल के अंदर हमारे पेज का टाइटल आ जाएगा, ठीक है। और कोई ज़रूरी नहीं यहाँ पे सिर्फ टाइटल हो, और भी टैग्स आप लगा सकते हो, जैसे स्टाइल टैग और ये टैग जो भी हेड के अंदर आते होंगे। मेन चीज़ बॉडी पार्ट, बॉडी पार्ट ही आपके पूरे पेज पे दिखेगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो बॉडी के अंदर सपोज आपने यहाँ पे एच वन लिख दिया, तो बॉडी पार्ट पे भी सपोज बॉडी पार्ट के अंदर ही सपोज हम लोग ने यहाँ एच वन लिख दिया, तो हमारे पास यहाँ पे एक बॉडी का एच वन चाइल्ड आ गया एंड एक ईवल चाइल्ड आ गया। ये हमने ऐसा कोड लिखा होगा, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। फिर एच वन के अंदर मैंने यहाँ पे कुछ मोबाइल ओएस लिख दिया, ठीक है, तो एच वन के अंदर है। फिर यू एल के अंदर हम लोगों ने उसका चाइल्ड एल आई लगाया एंड एल आई के अंदर हम लोगों ने एक और एल आई लगाया, ठीक है। एंड एल आई के अंदर हमने एंड्रॉयड लिख दिया एंड एल आई के अंदर दूसरे के अंदर हमने आई ओ एस ले लिया। तो बेसिकली दी ये जो हमारा these all are the nodes, ये हमारे नोड्स हैं और ये बोल सकते हैं ये हमारा बेसिकली क्या है, एक डॉम ऑब्जेक्ट है।
क्या है हमारा बेसिकली, ये हमारा एक डॉम ऑब्जेक्ट है, तो इसी को बोलते हैं, ये रिप्रेजेंट, ये रिप्रेजेंटेशन है बेसिकली मेरे डॉम का, ठीक है। तो हर एक एलिमेंट का एक ऑब्जेक्ट होगा, हम लोग इसको बाद में JavaScript की हेल्प से निकाल सकते हैं, और जब हमारे पास जब ऑब्जेक्ट आ जाएगा तब हम उसमें मैनिपुलेशन कर सकते हैं। तो अगर सपोज मैं एक एग्जांपल देके आपको और अच्छे से समझाता हूँ, आप शायद मतलब बहुत अच्छे से आप समझ पाओगे, ध्यान से देखिएगा। सपोज यहाँ पे JavaScript का एक, एक कोड है, JavaScript का एक प्रोग्राम है, दिस इज JavaScript प्रोग्राम, और आप क्या करना चाह रहे हो, आप यहाँ पे कुछ इस बॉडी के अंदर चेंज करना चाह रहे हो या इस एवल के अंदर चेंज करना चाह रहे हो। तो बेसिकली अब आप समझ गए कि ये बेसिकली क्या है, ये सारे डॉम के ऑब्जेक्ट हैं, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, ठीक है। मतलब यहाँ पे ट्री लाइक स्ट्रक्चर है, ये इनको रिप्रेजेंट किया जा सकता है एज अ ऑब्जेक्ट। और अगर हम इनको ऑब्जेक्ट, सपोज ये हमारा बॉडी का ऑब्जेक्ट है, तो हम लोग बॉडी का ऑब्जेक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है, बॉडी का ऑब्जेक्ट निकाल सकते हैं। अब जब बॉडी का ऑब्जेक्ट निकल आएगा तो इसके पास कुछ प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है, प्रॉपर्टीज होंगी, ऑब्जेक्ट के पास प्रॉपर्टीज होती हैं जिनको हम लोग चेंज कर सकते हैं, और कुछ मेथड्स होंगे इन पे काम करने के लिए, कुछ मेथड्स होंगे इन पे काम करने के लिए। तो अब ऐसी बात है, हम बॉडी का ऑब्जेक्ट निकाल लेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर, तो हम ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे गेट कर सकते हैं, बॉडी का ऑब्जेक्ट। आप कैसे गेट करेंगे मैं आपको बताऊंगा। एंड then इन बॉडी के ऑब्जेक्ट पे डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं, या हम लोग उस ऑब्जेक्ट की मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हैं बॉडी के एलिमेंट्स को चेंज करने के लिए। हम लोग बॉडी के कंटेंट को चेंज कर सकते हैं, पूरे पूरे कंटेंट को चेंज कर सकते हैं, बॉडी के पर्टिकुलर इंडिविजुअल कोड को चेंज कर सकते हैं, या अगर चाहे तो हम डिलीट भी कर सकते हैं। चीज़ याद रखिएगा, हम चाहे तो उस पार्ट को डिलीट भी कर सकते हैं, या अगर नया ऐड करना है तो अपेंड भी कर सकते हैं, इसको हम लोग अपेंड बोलते हैं, ठीक है, अपेंड भी कर सकते हैं। ऐसे करके एन नंबर ऑफ चीज़ डायनेमिकली कर सकते हैं। डायनेमिकली मतलब रन टाइम पे बिना विदाउट रिफ्रेशिंग द पेज. तो ये किसकी हेल्प से पॉसिबल हो पाया? ये पॉसिबल हो पाया हमारे इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से, क्योंकि हम लोग अपने HTML को एज रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं एज अ ऑब्जेक्ट। यही हमारा बेसिकली डॉम बताता है। डॉम बेसिकली हमारे रिप्रेजेंट करता है हमारे HTML पार्ट को, HTML कोड को या HTML डॉक्यूमेंट को एज अ ऑब्जेक्ट। तो ये जो ट्री बना हुआ है एक ऑब्जेक्ट, जो हम लोग ट्री बनाते हैं, जो अभी हम लोग पेज लिखते हैं, वो एक लॉजिकल ट्री लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है। एंड फिर हम लोग वहाँ से ऑब्जेक्ट्स को फेच कर सकते हैं, पूरे पूरे और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हो। उस, उसके अंदर से आप हेड बॉडी निकाल सकते हो, या फिर आप चाहो तो पर्टिकुलर एलिमेंट को भी टारगेट कर सकते हो, सेलेक्टर्स की हेल्प से क्या कर सकते हो, पकड़ सकते हो। थोड़ा सा मैं एग्जांपल कराता हूँ, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कितने सेलेक्टर्स मौजूद हैं और कैसे कैसे हम उन सेलेक्टर को यूज़ करके किसी भी एलिमेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। बस आपको याद ये रखना है कि भैया मोटा मोटा याद रखना है कि भैया अगर मुझे इस यूआरएल में चेंज करना है, JavaScript के अंदर से चेंज करना है, तो हमें सबसे इस सबसे पहले इसका ऑब्जेक्ट निकालना पड़ेगा। तो हमें इसको टारगेट करके अपने प्रोग्राम के अंदर हम इसका ऑब्जेक्ट निकाल लेंगे, एंड then उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी प्रॉपर्टीज़ होंगी इस वाले एलिमेंट की या इस वाले इस वाले एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग जो ऑब्जेक्ट मुझे मिला है उसके अंदर की प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करके मैं इस ऑब्जेक्ट को चेंज कर सकता हूँ। बस आपको इतना याद रखना है, ठीक है। तो आप चलते हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिंपल सा मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं गूगल डॉट कॉम ओपन कर लेता हूँ, गूगल डॉट कॉम, ठीक है। सो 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 गूगल, ठीक है, Google dot com open कर लूँगा, ठीक है। एंड यहाँ पे हम लोग कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो हमें क्या करेंगे, अभी मैं कोई फाइल यहाँ पे नहीं बना रहा हूँ और आप यहाँ से डायरेक्ट सीख सकते हो सारी चीज़, ठीक है। राइट क्लिक करते हैं, इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक कर देते हैं एंड आप आ जाते हैं कंसोल पे और इसको मैं थोड़ा ओपन करूँगा अपने राइट साइड में, या इस तरफ ओपन कर सकते हो, कोई इशू नहीं। तो हम लोग लेफ्ट साइड में ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग अपना JavaScript लिख सकते हैं, इस पेज से रिलेटेड जो भी काम होगा यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर कुछ करना है तो कंसोल डॉट लॉग अगर प्रिंट करना है तो मैं लिखता हूँ है just checking, just checking DOM, just checking DOM, ठीक है। तो परफेक्ट है, हमारा आउटपुट आ रहा है। क्लियर करने के लिए हम यूज़ करते हैं क्लियर फंक्शन, तो let's use clear function. So हम लोग यहाँ पे क्लियर फंक्शन यूज़ कर लेंगे। आप ध्यान से देखो, अगर हम लोग देखें तो ये जो गूगल का पेज है वो बेसिकली एक एचटीएमएल पेज है। अगर मैं राइट क्लिक करूँ और व्यू सोर्स पेज पे जाऊँ तो आप देखोगे यहाँ पे एचटीएमएल का कोड आ गया है। परफेक्ट है, पूरा एचटीएमएल का कोड आ चुका है। क्या लिखा है ये तो भाई गूगल वाले जाने, बट ये एचटीएमएल का पेज है। ब्राउजर को हमेशा एचटीएमएल ही समझ में आता है, ठीक है। तो अगर ये एचटीएमएल का पेज है तो इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं as a DOM. That means इसका भी है डॉक्यूमेंट होगा, फिर इसके अंदर एचटीएमएल टैग होगा, फिर उसके अंदर हेड होगा, उसके अंदर बॉडी होगा, फिर उसके अंदर कॉरस्पॉन्डिंग जो इन्होंने लिखा होगा, जैसे हेड के अंदर टाइटल देखो इन्होंने गूगल लिखा हुआ है, फिर लोगो लगाया हुआ है, उसके अंदर बॉडी के अंदर जो इन्होंने यहाँ पे लोगो वगैरह लगाया होगा वो सारी लोगो हैं। दैट मीन्स इसका भी एक डॉम ऑब्जेक्ट, मतलब एक इसका भी ट्री बनेगा। तो अगर मैं यहाँ पे यूज़ करूँ तो कैसे एक्सेस करेंगे, तो डॉम को, डॉक्यूमेंट को तो हम लोग डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। जो पहले मैंने रूट पे दिखाया था ऊपर, उसको तो हम लोग डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डॉक्यूमेंट लिखोगे, डॉक्यूमेंट, तो आप देखोगे डॉक्यूमेंट ये जो ऑब्जेक्ट है वही ऑब्जेक्ट है, इस पेज का डॉक्यूमेंट है। अगर हम चाहें तो डॉक्यूमेंट डॉट मैंने जैसे मैं टाइटल लिखूंगा तो देखोगे यहाँ पे टाइटल पे गूगल आ रहा है। दैट मीन्स हम अपने डॉक्यूमेंट का, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट से टाइटल वाला मैंने यहाँ पे एट्रीब्यूट या फिर प्रॉपर्टी यूज़ किया तो हमें इस पेज का देखो टाइटल मिल गया। इसी तरह हम लोग बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। आप डॉक्यूमेंट के अंदर पूरा एचटीएमएल भी देख सकते हो, तो मैं दिखाता हूँ आपको। डॉक्यूमेंट डॉट आप देखोगे, आ, आप देखोगे तो यहाँ पे, ठीक है, आप देखो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं उस डॉक्यूमेंट की। तो आप देखोगे यहाँ ऑल आ जाएगा, अपेंड आ जाएगा, बीजी कलर, बॉडी, बॉडी से आपकी पूरी पूरी बॉडी मिल जाएगी। तो ये देखो बॉडी टैग और इसके अंदर क्या लिखा है पूरा पूरा मिल जाएगा, ठीक है, पूरा पूरा आपको मिल जाएगा। सो, आप क्या कर सकते हो, डॉक्यूमेंट के अंदर बॉडी की हेल्प से आप यूज़ कर, एक्सेस कर सकते हो उसकी बॉडी, और बहुत सारी चीज़ आप कर सकते हो। यहाँ डॉक्यूमेंट की हेल्प से आप उसका हेड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो देखो हेड के अंदर जो इन्होंने लिखा होगा वो सब चीज़ आ गया, हेड के अंदर का आ गया। दैट मीन्स हम लोग एक बार डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट वो इस पेज का आ रहा है, हम इस पेज इस टाइटल को चेंज भी कर सकते हैं। बस आप देखो यही तो JavaScript की पावर है भाई। तो हम लोग यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट टाइटल, टाइटल में असाइन कर देते हैं हम code with Durgesh, code with Durgesh and enter कर देते हैं। सो आप देखोगे जैसे एंटर किया मैंने तो इस डॉक्यूमेंट, क्योंकि हम लोगों ने कंसोल इस पेज पे ओपन किया था तो इस पेज का जो डॉक्यूमेंट के अंदर जो टाइटल है वो कोड विद Durgesh हो गया। तो आप देखो यहाँ कोड विद Durgesh भी चेंज हो गया। इस तरह हम लोग डायनेमिकली पेज मैंने यहाँ पे रिफ्रेश नहीं किया है, सब कुछ मैं यहाँ डायनेमिक कर रहा हूँ। इस तरह आप सारी चीज़ें कर सकते हो, इवन बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, उसमें मतलब आपको कुछ करने की ज़रूरत, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सो I think आप समझ गए होंगे यहाँ पे हम लोग इन पेज के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनको हम लोग ट्री लाइक स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं, वही हमारा डॉम है। एंड then हम लोग हर एक एलिमेंट का ऑब्जेक्ट हम लोग निकाल के डायनेमिकली अपने JavaScript कोड के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, उस पर मैनिपुलेशन कर सकते हैं, चेंज वगैरह कर सकते हैं। और चेंज एक बार हो गया देन हम लोग क्या मतलब सारा काम अपेंड भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं और डायनेमिकली चेंज कर सकते हैं सब कुछ। अजैक्स की हेल्प से हम लोग सर्वर को एसिंक्रोनस कॉल करके एंड फिर हम लोग यहाँ पे इसको अपडेट कर देते हैं। जो मॉडर्न JavaScript जो हैं, मॉडर्न JavaScript तो नहीं कर सकते, बट जो फ्रेमवर्क्स हैं जैसे रिएक्ट, एंगुलर, जो सिंगल पेज एप्लीकेशन है वो मोस्टली यही सारा काम करती हैं। वो क्या करती हैं, सर्वर को कॉन्टैक्ट करेंगे, कोड आप ही से लिखवाएंगे एंड then उसको इस तरीके से मैनिपुलेट करेंगे कि भैया आपको लगेगा कि एक ही पेज है और सारा काम हो रहा है, उसका टाइटल भी चेंज हो रहा होगा, सब कुछ चेंज हो रहा होगा, एक ही पेज में पेज रिफ्रेश नहीं होगा। तो एवरीथिंग जो भी आप लिख रहे हो अपने पेज के अंदर वो सारा ऑब्जेक्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है with the help of DOM, और फिर हम लोग उस पर डायनेमिक मैनिपुलेशन कर सकते हैं। जो डायग्राम मैंने दिखाया था वो बस मेरे कोड का डायग्राम था, ऐसा मत समझिएगा। जो डायग्राम मैंने आपको दिखाया था वो जनरल पेज का है, जो हमने कोड लिखा था उसका डायग्राम दिखाया था। इसका डॉम अलग होगा, हर एक पेज का डॉम अलग होगा, बट हाँ उन डॉम की हेल्प से आप ऑब्जेक्ट, मतलब डॉम का मतलब ही होता है ऑब्जेक्ट, तो आप ऑब्जेक्ट की हेल्प से आप अपने पेज में डेटा मैनिपुलेशन और सब कुछ डायनेमिक कर सकते हो। सो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कैसे हम लोग किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को टारगेट करते हैं, सेलेक्ट करते हैं सेलेक्टर की हेल्प से, जैसे डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी हमने यूज़ कर लिया, डॉक्यूमेंट डॉट ये यूज़ कर लिया, या बीजी कलर कैसे चेंज करेंगे वो सारी चीज़ें। तो आप पर्टिकुलर जैसे बॉडी पे आप टारगेट करना चाह रहे हो, बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाह रहे हो, तो आप कैसे अपने पेज के एलिमेंट्स को या नोट्स को कैसे सेलेक्ट करोगे या एलिमेंट्स को कैसे सेलेक्ट करोगे, तो सेलेक्टर्स हम लोग बेसिकली नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले वीडियो में समझने वाले हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि जब आप सेलेक्टर समझ पाओगे तभी आप सेलेक्ट करना सीख पाओगे एंड then फिर आप उस पर मैनिपुलेशन करोगे। तो उसके बाद हम लोग स्टाइलिंग सीखेंगे, एट्रीब्यूट को कैसे गेट सेट करते हैं, मैनिपुलेशन सीखेंगे एंड नेविगेशन वगैरह भी सीखेंगे। चलते हैं इस वीडियो के लिए इतना रखते हैं और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। और हाँ, अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो भाई चैनल जरूर सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Bye bye.